हेलो एवरिबड़ी आज आपको एक और इंफोर्मेशन देने के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ मैंने जब एक वीडियो लिखा हार्ट के बिमारी हिडिन है छिपा हुआ रहता है पता ही नहीं चलता है और एक दिन सडनली अटैक करता है तो एक हिल्दी आदमी ये भी जानना चाहता है मेरे पस रिस्पॉंस आए बहुत सारे कि हिल्दी आदमी को क्या करना चाहिए उसको कैसे पता चले वो हिडिन है तो पता सुचल जाए नएडवांस तो hidden है तो कैसे पता कर सकते हैं हाट की बिमारी है अंदर अंदर डिवलप तो नहीं कर रहा है apparent ही आप दिखने में healthy हो पहले एक बार बता दू हाट की बिमारी का जो पहले हम लोग बोलते हैं ना 50-60 साल हुआ नहीं तब तक हाट की बिमारी कैसे होगा आज हमारे पास 20-20, 22-25 साल के हाट के पेशेंट आ रहे हैं तो इसलिए उमर वाला चैप्टर अप खिलोज्ट है 20 साल में जो हाट की बिमारी हो रही है वो बंदा बहुत पहले से ही कोलेस्ट्रोल हाई लेके चल रहा है और उसको 20 साल में हाट अड़क हो गया तो इसलिए आपको जिस भी एज में हो पहला चेक अप जो होना चीए होना चीए लिपीड प्रोफाइल एक 300 से 500 रुपे में टेस्ट होता है लिपीड प्रोफाइल कराईए कोलेस्ट्रोल होनी चीए 150 के नीचे नीचे अगर 150 के उपर है या ट्राइगलिस्राइड 150 के उप तो आपका आगे जाके एक सिटी कोरोनरी स्कैन बनता है और दो चीज और चेक करिए ब्लड प्रेशर और शुगर मोटापा ये पांच चीज में से कोई भी चीज पॉजिटीव हो या तो कोलेस्टरॉल जादा हो ट्राइगलिसेट जादा हो या ब्लड प्रेशर जादा हो या शुगर जादा हो या मोटापा हो ये पांच और कोई स्मोकिंग करता हो ये छे में से अट लिस्ट दो चीज अगर पॉजिटीव है तो आप ये समझ के चलिए आपको हाट की बिमारी का जांच करना पड़ेगा और इसके लिए कोई जांच में पैसा खर्चा मत करिए ना ट सीटी स्कैन हो सकता है और वहां जाईए और जाकि सीटी कारणरी स्कैन कराईए आपको पता चल जाएगा आपको आपके अनदर ब्लॉकेच कितना तक रिवलिप कर चुक्ता है दस पर्संट में बीस पर संट में 50 उथ तो को एक्शन लेना पड़ेगा अगर दस पाँज पर और अगर ब्लॉकेज मिल गया तब तो इनको 100% कंट्रोल करना पड़ेगा नहीं तो आगे जाके हार्ट अटेक होगी तो जीस्ट क्या रहा कोई भी उमर में हार्ट का चेक अप के लिए 6 चीज को चेक करेंगे और 6 में से 2 चीज मिनिमम पॉजिटीव हो तो आप फिर वेट न कोई लुकिंग परसन कभी ये क्लेम नहीं करी मेरी तो कुछ भी नहीं है मेरे तो हाट की बिमारी नहीं है यू नेवर नो अंदर कित्ती ब्लॉकेज हो चुका है तो इसलिए कोई भी आदमी हिल्दी हो आज और कल जाके हार्ट का अटेक हो जाए ऐसा पॉसिबल है अंदर प्रूनी ये बीमारी बढ़ते रहती है फिडन रहती है अंदर पता ही नहीं चलता है और एक लिन हाट अटेक में कनवर्ट हो जाता है तो प्लीज अपने ब्लॉकेज को इन एडवाज चेक कराईए सीटी कोरोनारी स्कैन मैं समझता हूँ ये पूरे यूनिवरसली अविल लाव इंडिया भर में आप जरूर करवाईए बस अच्छे जगे करवाईएगा और इसके लिए हमारे 90 सेंटर से क्रोस इंडिया कहीं पे भी आपके क्लोजेस सेंटर है वहाँ जाके बात कीजिए और सीटी कोरोनारी स्कैन जरूर करवाईए और मैं चाहता हूँ ये वीड को जरूर शेयर कीजिए हमारी चैनल को सबस्क्राइब कीजिए कोई हार्ट का बिमार हो तो उनको जरूर बोलिए हमारे हार्ट के सारे वीडियो देखें हार्ट की बिमारी को हम रोक सकते हैं बाइपास एंजियो प्लास्टी को रोक सकते हैं और हार्ट अटैक को रोक सकते ह Thank you so much.